हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज मैं कुछ प्लांट्स की कटिंग लगाने वाली हूँ जिसके लिए मैंने कुछ मिट्टी भी रेड़ी किये तो एक हैंगिंग प्लांटर में रेडी कर रही हूँ उसके लिए मैंने मिट्टी तयार कियai तो सोचा आपके साथ ये वीडियो शेयर करूँ की hanging planter में आपको मिट्टी कैसी बनानी है hanging plant अगर लगाने है hanging basket ready करनी है तो उसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊँगी कि मिट्टि किस तरीके से आपको रेडी करनी है, क्या-क्या उसमें मिक्स करना है क्या नहीं लेना है पूरी जानकारी दूँगी तो वीडियो पूरा देखीगा बिने स्किप किये और मेरे चैनल पर अगर आप नए है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजेगा बेल आइकन और पर प्रेपेस कर लीजेगा तो फ्रेंज जैसा कि आप देख रहे हैं यह है जेट प्लांट और जेट प्लांट काफी बुशी हो चुका है अब मुझे इसे कोई एक शेप देना है यहाँ देखिए मैं कुछ समान लेकर के रेडी हुई हूँ यहाँ पर हेंगिंग बास्केट है और एक ही मेरा चोटा सा ट्रे गार्डन जो की मैं रेडी करने वाली हूँ इसको थोड़ा डेकोरेट करना है तो फिर आपके साथ ज़रू शेयर करूँगी और इसमें जो मैंने जैट प्लांट की कटिंग लगाई थी यह दो साल पुरानी कटिंग है आप इसकी स्टैम देख सकते हैं काफी हेल्दी हो गई है दो साल में और इसकी मैंने कटिंग कर दी क्योंकि मुझे इसे बॉन्जाई ही रखना है इसको मुझे जादा बड़ा या फैलाया हुआ नहीं रखना है मुझे इसे कोई शेप नहीं देना है बस एक ट्री जैसा रखना है कि एक ट्री है जो की ट्रे में लगा हुआ है और पिंचिंग मैं इसकी करती रहती हूँ कि ये अंदर ही अंदर बुशी होता रहा है नीचे ही नीचे इसी ट्रे में मैंने ये एक और कटिंग्स दो तीन कटिंग्स लगाई थी एक और उसमें लगी हुई है और एक ये जो मैंने निकाल लिए क्योंकि ये सही जगे लगी हुई नहीं थी तो यहाँ पर मेरे पास दो मिट्टी के जो पुराने करवे होते ना उनको कलर किया हुआ था बहुत पुराने है अभी तो इनको फिर से कलर करना पड़ेगा थोड़े कलर अच्छे नहीं हो रहे हैं उनके बट मेरे पास अभी फिलाल यही अविलेबल थे तो मैंने सोचा इसी में लगा देती हूँ और एक हेंगिंग बास्केट है इसमें मैं जैट प्लान की कटिंग लगाँगी तो हेंगिंग बास्केट की मिट्टी बनाने के लिए यहां पर मैंने यह देखिए इसमें तगारी में सारा सामान लिया है एक हिस्सा कोकोपीट लिया है और एक हिस्सा मैंने मिट्टी का लिया है गार्डन सॉयल और इसी का आदा हिस्सा जतना हमने cocopeat और garden soil लिया है इसका आधा हिस्सा मैंने construction sand ली है और उसी के बराबर मैंने gover का खाद लिया है जिसमें trichoderma mix किया है तो जिसे में अभी ये देखिए cocopeat है ये मिट्टी है और यहाँ पर ये देखिए मैंने compost ली है जिसमें मैंने trichoderma mix किया है ताकि fungus से plant को कोई नुकसान ना हो और ये construction sand है थोड़ी सी आपको mix करनी है ताकि drainage system बहुत अच्छा रहता है और hanging basket और pot में अगर आप plant लगाते है न तो उसका जो drainage system है वो अच्छा हो ना ची देखिए इसमें ये एक और यहाँ पर चोटा सा जाड़ है लेकिन मैंने इसे छोड़ दिया है मैंने कुछ सोचा है इसको decorate करने के बारे में इसलिए अभ हम सबसे पहले जो hanging basket है उसके जो होल से उनको cover करेंगे वैसे तो अगर आप hanging basket के hole को cover ना भी करें तो भी चलेगा क्योंकि hanging basket क्या होती है न कि बहुत सी ऐसी आती है जिनमें holes बहुत चोटे चोटे होते हैं लेकिन मेरी जो ये वाली hanging basket है ना इसमें holes काफी बड़े-बड़ हैं और अब मैं अच्छे से इस मिट्टी को देखिए कोको पीट अगर आप hanging basket बना रहा है ना मिट्टी उसमें डालनी है तो कोको पीट जादा रखिए उससे के आयना basket ज्यादा है वी नहीं होती बहुत ही light होती और यह देखिए जैट प्लान की cutting मैंने ले ली है और जो मै जैट प्लांट की तो वह भी हो जाएगी और काफी अच्छा लगता है जैट प्लांट नीचे की तरफ शावरिंग करता है ना तो वह hanging basket में भी बहुत सुन्दर लगता है और मेरे पास hanging basket में जैट प्लांट नहीं है मैंने पॉट में लगाया हुआ है और इस साल मैं सारे plants मिल जाए और अब दिरे दिरे वह हो भी रहा है तो इस तरीके की मिट्टी आपको बनानी है जो hanging planter के लिए काफी अच्छी होती है और बिल्कुल हलकी होती planter टूटा भी नहीं है और यह जो मिट्टी के गमले है यह पिछले साल मेंने color किये थे इस साल में नहीं कर प आते तो में बाद में जब भी करूंगी तब इन पर कर दूंगी color और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी दे देना है तो यह हो गई हमारी रेडी बास्केट्स और पॉट्स आप आज का यह वीडियो आपको पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक किजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल बनाएं तो सब्सक्राइब सेओ कीजिए बेल आइकन और पर पिस कीजिए ताकि आगाने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डारेक्ली पहुंचती रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नहीं जानकारी के साथ तब त किल जय दिए में झायकिए झाल धिए किशना अधरायapers इंस